दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों राहुल गांधी बोले, चौरासी दंगों में हुई थी बहुत पीड़ा, माफी मांगे पित्रोदा, मेरी मां और मनमोहन सिंह ने भी मांगी थी माफी। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने उन्नीस सौ चौरासी सिख दंगों पर कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा के बयान की आलोचना की है। राहुल गांधी ने सैम पित्रोदा के उनके बयान पर माफी मांगने को भी कहा है। राहुल गांधी ने कहा है कि सिख दंगे पर दर्द कभी भुलाया नहीं जा सकता है। मेरी मां सोनिया गांधी और पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने भी माफी मांग चुके हैं। सैम पित्रोदा ने दो दिन पहले प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साधते हुए कहा था कि जो हुआ सो हुआ, अगले पांच वर्ष में क्या किया। जी हां दोस्तों, राहुल गांधी ने कहा है कि मुझे लगता है कि सैम पित्रोदा जी जो कहा है वो पार्टी लाइन से पूरी तरीके से अलग है और इसके लिए उन्हें माफी मांगनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि मेरा मानना है कि उन्नीस सौ चौरासी एक ऐसी त्रासदी थी जिसमें बहुत पीड़ा दी, न्याय होना चाहिए, जो लोग भी इसके पीछे हैं उनको सजा मिलनी चाहिए। राहुल गांधी ने कहा है कि पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने भी माफी मांगी, मेरी मां सोनिया गांधी ने भी माफी मांगी, हम सबके अपना रुख स्पष्ट कर दिया है और वह एक भाग्यवश त्रासदी थी जो नहीं होना चाहिए। सैम पित्रोदा ने कहा था कि अब क्या है उन्नीस सौ चौरासी का, नरेंद्र मोदी पांच साल में क्या किया उसकी बात करिए, चौरासी में जो हुआ वो हुआ। इस मामले पर विवाद खड़ा होने के बाद सैम पित्रोदा ने कहा था कि बीजेपी अपनी नाकामी छिपाने के लिए उनके शब्दों को तोड़ मरोड़ कर पेश कर रही है। जी हां दोस्तों, वहीं बीजेपी के कांग्रेस नेता और सोनिया गांधी और राहुल गांधी ने कहा है कि उन्नीस सौ चौरासी के दंगों के लिए सिख समुदाय के हाथ जोड़कर माफी मांगे। बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा है कि पित्रोदा ने जिस भाषा का इस्तेमाल किया है उसकी तुलना राजीव गांधी के उस टिप्पणी से की जा सकती है जिसमें उन्होंने नरसंहार के बाद कहा था कि जब पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है बिहार से। शिवहर में बीजेपी के उम्मीदवार रमा देवी के ठिकानों पर छापेमारी, चार लाख से ज्यादा नकदी बरामद। जी हां दोस्तों, बिहार के मोतिहारी से बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। यहां बीजेपी उम्मीदवार के ठिकानों पर छापेमारी हुई है। छापेमारी में करीबन चार लाख ग्यारह हजार नकद बरामद किए गए। खबरों के मुताबिक शिवहर लोकसभा के बीजेपी प्रत्याशी रमा देवी का मोतिहारी के छरौनी स्थित एक होटल में कार्यालय चल रहा था। होटल के देर रात तक पुलिस और प्रशासन की टीमें छापेमारी की। छापेमारी में बीजेपी उम्मीदवार रमा देवी के कमरे से चार लाख रुपए से अधिक की राशि बरामद हुई। प्रशासन ने उक्त राशि को जब्त कर लिया है और इस मामले में जुट चुकी है। आपको बता दें कि बीजेपी प्रत्याशी रमा देवी के अलावा पूर्वी चंपारण में आरएलडी प्रत्याशी आकाश सिंह के होटल में भी पुलिस ने तलाशी की। हालांकि वहां से किसी तरीके का कोई सामान बरामद नहीं हुआ है। आपको बता दें कि शिवहर और पूर्वी चंपारण लोकसभा क्षेत्र में कल मतदान होना है, यानी 12 मई को मतदान होना है। शिवहर लोकसभा भी मोतिहारी जिले में आता है और लिहाजा बीजेपी उम्मीदवार मोतिहारी स्थित अपने एक रिश्तेदार के होटल में ही अपना दफ्तर चला रही थी, साथ ही उनका आवास ठिकाना भी वही था। प्रशासन की सूचना मिली तो वहां से मतदाताओं को प्रलोभन देने की बात सामने आ रही थी। इसके बाद जब पुलिस ने होटल की जांच की तो कमरे में करीबन 4 लाख से ज्यादा नकदी बरामद किए गए। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, 3 साल बाद कितनी सफल हो पाई मोदी सरकार की उज्ज्वला योजना। जी हां दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें, हम आपको ग्राउंड रिपोर्ट बताएंगे। जी हां दोस्तों, नरेंद्र मोदी सरकार ने 2016 में उज्ज्वला योजना शुरू की थी। इसका मकसद ग्रामीण क्षेत्रों के गरीब लोगों को चूल्हा से निजात दिलाना और गैस सिलेंडर मुहैया कराना था। प्रधानमंत्री मोदी ने ये योजना पूर्वी उत्तर प्रदेश के बलिया जिले से शुरू की थी। 3 साल बाद जब ग्राउंड रिपोर्ट पता चला तो उसमें यह पाया गया कि गैस चूल्हा और सिलेंडर तो घरों में पहुंच चुका है, लेकिन खाना बनाने की प्रक्रिया जो पहले थी वो आज भी बरकरार है। बलिया की गुड्डी देवी एक ईंट भट्ठा मजदूर की पत्नी है और उनके 3 बच्चे हैं। 2016 में उन्हें प्रधानमंत्री की उज्ज्वला योजना के तहत गैस सिलेंडर मिला था। पूर्वी उत्तर प्रदेश में इस जिले के एक कार्यक्रम में उन्हें यह सिलेंडर हाथों हाथ दिया गया था प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। लेकिन 3 साल बाद भी उज्ज्वला योजना का चेहरा बनी जिन्नी खास गांव की गुड्डी देवी हर सुबह कोयले और लकड़ी से चूल्हा जलाती है। गुड्डी कहती है कि परिवार हर महीने गैस भरने का खर्च नहीं उठा सकता और पुराना चूल्हा ही वो जलाती है। जो गैस एजेंसी है उनके घर से बहुत दूर है। उसे 25 गांव में 1000 घरों में उज्ज्वला योजना की जिम्मेदारी मिली है। इसमें गुड्डी देवी का कनेक्शन भी शामिल है। जब एजेंसी के कर्मचारी से पूछा गया तो उसने कहा कि पहले मुफ्त गैस सिलेंडर के बाद शायद ही कोई नियमित गैस सिलेंडर भरवाता हो। हर गांव में लगभग यही कहानी है। ग्राउंड रिपोर्ट में पता चला कि अवधि के कलावती कन्नौज और उनकी बहू पिंकी 2 साल पहले अलग-अलग सिलेंडर मिले थे। वो दोनों परिवार चलाती हैं। दोनों के पति ईंट भट्टे में काम करते हैं। दोनों का कहना है कि वो इतना नहीं कमा पाते कि वे हर महीने गैस भरवा सके। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि 2018 में नवंबर के कई राज्यों में सीईडब्ल्यू यानी council of energy environment water water की ओर से एक सर्वेक्षण के मुताबिक खाना बनाने के लिए कोयला लकड़ी का इस्तेमाल करने वाले घरों का अनुपात 2015 में 85% था और 2018 में घट करके 61% हो गया। रिपोर्ट के मुताबिक 2015 में 88% घरों का कहना था कि एलपीजी कनेक्शन का इस्तेमाल न करने से उसका वजह यह है कि वो बहुत महंगा है। 2018 में ये तादाद बस एक फीसदी घट करके सत्तासी फीसदी ही रह गई। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, लेह के चुनाव अधिकारी को जनरल ऑफिसर कमांडिंग को चिट्ठी। सेना के कुछ अधिकारी जवानों ने पूछ रहे हैं कि वो किसे वोट देंगे। जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर में एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है। जम्मू कश्मीर के लेह में चुनाव अधिकारियों ने 14 कॉप के जनरल ऑफिसर कमांडिंग को चिट्ठी लिख करके कहा है कि सेना के कुछ अधिकारी जवानों से पूछ रहे हैं कि वो किसे वोट देना चाहते हैं। मामला सामने आने पर हड़कंप मच गया है। हालांकि सेना ने इस आरोप को झूठा बताया। सेना के से जुड़े सूत्रों का कहना है कि प्राथमिक छानबीन के आरोप झूठा पाया गया और ऐसा लग रहा है कि सेना की छवि धूमिल करने के लिए ये आरोप लगाया गया है। हालांकि अभी पूरा मामले सामने नहीं आया है और इसकी छानबीन हो रही है। आपको बता दें कि पिछले दिनों लेह में ही एक और चौंकाने वाला मामला सामने आया था, जिसमें से प्रेस क्लब लेह में आरोप लगाया था कि भारतीय जनता पार्टी ने उनके सदस्यों को पैसे से भरे लिफाफे की पेशकश कर रिश्वत देने की कोशिश की है, लेकिन भाजपा ने इससे इनकार कर दिया था और आरोप लगाया था कि राजनीति से प्रेषित है। हालांकि एक वीडियो भी सामने आया था जिसमें सवाल खड़े हो गए थे कि वीडियो में दिखा रहा था कि पिछले हफ्ते हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस के पत्रकारों के लिफाफे दिए जा रहे हैं। सीसीटीवी में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र रैना पत्रकारों के साथ दिखे थे और पार्टी के विधायक विक्रम रनावत पत्रकारों को लिफाफा बांटते हुए दिखे थे। प्रेस क्लब के सदस्यों के अस्थायी चुनाव अधिकारी को खत लिख करके आरोप लगाया था कि भाजपा प्रदेश प्रभारी रविंद्र रैना ने पिछले सप्ताह हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में पत्रकारों को रिश्वत देने की कोशिश की है, लेकिन भाजपा ने इस आरोप को खंडन करते हुए कहा था कि उन्होंने रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन की रक्षा में होने वाली रैली के लिए पत्रकारों को आमंत्रण पत्र दिया था। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सिद्धू ने मोदी सरकार को बताया काला अंग्रेज, गिरिराज बोले ये राहुल की संगति का असर है। जी हां दोस्तों, पूर्व क्रिकेटर और पंजाब सरकार में कैबिनेट मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू ने इन दिनों चुनाव प्रचार में प्रधानमंत्री मोदी का काफी हमलावर हो रहे हैं। इंदौर में उन्होंने एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस ने अंग्रेजों को देश से भगाया था और इंदौर वाले काले अंग्रेज को इस देश से निजात दिलाएंगे। जी हां दोस्तों, सिद्धू ने कहा है कि मैं चौकीदारों को रोकने आया हूं और मोदी को ठोकने आया। राम का नाम लूट है और लूट सके तो लूट, तीन मोदी भाग, चौथा बोला हर झूठा। उन्होंने कहा है कि मैंने फिल्म देखी कुली नंबर वन, बीबी नंबर वन और अगली फिल्म जो है वो आने वाली है फेकू नंबर वन और झूठा नंबर वन। सिद्धू ने यही नहीं रुके और उन्होंने कहा है कि कांग्रेस ने अंग्रेजों को देश से भगाया था और इंदौर वाले तुम काले अंग्रेज को इस देश से निजात जरूर दिलाओगे। जी हां दोस्तों, सिद्धू के इस पर गिरिराज ने पलटवार किया। सिद्धू के इस बयान पर केंद्रीय मंत्री ने पलटवार करते हुए कहा है कि नवजोत सिंह सिद्धू देश तोड़ने वालों में से एक है। सिद्धू पर राहुल की संगति का असर हो गया है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी की राष्ट्रभक्ति पर कोई शक नहीं कर सकता है। इससे पहले सिद्धू ने कहा था कि प्रधानमंत्री मोदी में दम नहीं है कि वह रोजगार, नोटबंदी और जीएसटी जैसे मुद्दों पर चुनाव लड़े। कांग्रेस नेता ने कहा था कि मोदी सरकार गंगा नदी को साफ करे, दो करोड़ नौकरियां देने और विदेशी बैंकों में जमा काला धन भारत लाने के वादे निभाने में नाकाम रही है। आपको बता दें कि इंदौर में सातवें और अंतिम चरण के मतदान जो है वो 19 मई को होने हैं।
इस दिन एमपी में आठ लोकसभा चुनावों पर होना है मतों की गिनती जो 23 मई को होगी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर खेला जा रहा है rugby football, Guinness world record बनाया। जी हाँ दोस्तों, दुनिया के सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर रग्बी मैच खेला जा रहा है। बीस हजार सात सौ इकहत्तर फीट की ऊंचाई पर खेला गया यह मैच एक चैरिटी मैच है। यह मैच ईस्ट रोंगबुक ग्लेशियर पर खेला गया है। यह पहली बार है जब इतनी ऊंचाई पर रग्बी फुटबॉल खेला गया है। इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल किया गया है। मैच का मकसद एक गैर सरकारी संगठन वुड्स स्पून के लिए पैसा जुटाना है। यह संगठन विकलांग बच्चों के लिए स्पोर्ट्स इक्वलिटी कराता है। मैच ने करीबन अब तक दो करोड़ पचहत्तर लाख जुटाए गए हैं पैसा। जी हाँ दोस्तों, मैच के लिए दो टीमें बनाई गई है। हर टीम में सात खिलाड़ी थे। ऊंचाई के चलते खिलाड़ियों को थकान व सांस लेने में तकलीफ न हो। एक टीम के कैप्टन विलियम ने बोला है कि जब हम खेल रहे थे वहां एक अद्भुत नजारा था, लेकिन परिस्थितियां बहुत ज्यादा उल्टी थी।
वहाँ।
खेलना बहुत ही कठिन था। अगर आप वहां दौड़ रहे हो तो हाफ जाओगे और रिकवरी होने में 10 मिनट लगेंगे। विलियम ने यह भी बोला है कि मैच में करीबन सभी 100% दिया। यह बहुत ही बेहतर मैचों में से एक था उनका।